नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप लोगों का Sameer Pathshala में। आज के इस लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एक पोयम को जिसका नाम है Fire and Ice. इसको एक अमेरिकन राइटर Robert Frost ने लिखा है। ये पोयम आपके TGT, PGT, LT grade, UGC NET के अलावा आप लोगों के 10th क्लास के सिलेबस में भी लगाई गई है। Robert Frost जो हैं एक ट्वेंटियथ सेंचुरी से बिलोंग करने वाले अमेरिकन राइटर हैं। इनको अपनी लाइफ में चार बार पुलित्जर प्राइज मिला था। तो Fire and Ice को हम बहुत अच्छी तरह से पोएम को समझ लेंगे और इसके मैं कुछ डिफिकल्ट वर्ड भी आप लोगों को बताऊंगा और मैं ये भी आप लोगों को बताऊंगा कि Robert Frost ने इस पोएम का नाम Fire and Ice ही क्यों रखा है, इसके अलावा इन्होंने और किसी टाइटल को इस पोएम के अंदर क्यों नहीं चुना। राइट, तो बढ़ते हैं आगे और समझते हैं। सबसे पहले इसके टाइटल को समझ लेते हैं कि Robert Frost ने इसका टाइटल Fire and Ice ही क्यों रखा, कोई और टाइटल क्यों नहीं रखा। देखो, ये पोएम Robert Frost ने नाइनटीन ट्वेंटी में लिखी थी, उन्नीस सौ बीस में इस पोएम को लिखा था। तो उससे पहले इन्होंने world war first, world war first को देखा था, राइट। और वर्ल्ड वार फर्स्ट नाइनटीन फोर्टीन से लेकर नाइनटीन एटीन तक चला था। तो इस समय में जितनी भी इंसानियत का नुकसान हुआ था, जो भी विनाश फैला था, उससे प्रभावित होकर ये पोएम Robert Frost ने लिखी है। अब आप कहेंगे कि वर्ल्ड वार फर्स्ट से ऐसी क्या चीज़ें देखी इन्होंने जिसकी वजह से इन्हें ये पोएम लिखनी पड़ी। आइए समझते हैं। देखिए, Robert Frost ने जो भी विनाश देखा, जो भी चीज़ें देखी जो खराब हो रही थी वर्ल्ड वार फर्स्ट के टाइम पर, उन्होंने देखा कि इस संसार का अंत एक ना एक दिन, इस संसार का विनाश एक ना एक दिन जरूर होगा, या तो Fire से होगा या फिर आइस से होगा। ये एक सिंबॉलिक पोएम है। अब Fire या आइस का क्या मीनिंग है यहाँ पर Robert Frost के द्वारा, वो समझ लेते हैं। देखिए, Fire का मतलब है इंसानों की बढ़ती हुई इच्छाएं जिन पर इंसान का कोई भी कंट्रोल नहीं है या इच्छाओं का कोई अंत नहीं होता, ये बात तो आप जानते ही होंगे। इंसान की अनकंट्रोल या फिर अनएंडिंग जो डिजायर्स हैं उनकी वजह से इस संसार का अंत होगा, Robert Frost का ये मानना है। ठीक है जी। तो फायर्स का मतलब क्या है यहाँ पर, जो अनकंट्रोल या फिर unending desire of human beings हैं उनको Robert Frost ने Fire के साथ बताया है। इसके अलावा दूसरा शब्द इस्तेमाल हुआ है यहाँ पर आइस, कि इस संसार का अंत जो हो सकता है ना वो आइस से भी हो सकता है। आइस का मतलब है हेट्रेड या फिर कहें तो हेट, यानी कि इस संसार में नफरत इतनी फैल जाएगी कि इंसानों की जो फीलिंग्स हैं, इंसानों की जो भावनाओं हैं, भावनाएं हैं, वो कैसी हो जाएंगी कि इंसान ही इंसान का दुश्मन बन जाएगा और नफरत इत-, इतनी फैल जाएगी कि इंसान इंसान को मारने लगेगा, जिसकी वजह से इस संसार का अंत हो जाएगा। तो ये प्यारी सी पोयम है, बहुत अच्छी पोयम है, इसको मैं इजी लैंग्वेज में आप लोगों को समझाऊंगा।
सबसे पहले इसके पब्लिकेशन की बात कर लेते हैं कि Robert Frost ने इसे 1920 में लिखा था, 1920 में इसे लिखा था वर्ल्ड वार फर्स्ट के बाद। वर्ल्ड वार फर्स्ट के बाद इतना तो श्योर था कि Robert Frost ये समझने लगे थे कि इस संसार का एंड होगा, लेकिन किस तरह से होगा ये सारी चीजें इस पोएम के अंदर डिस्कस की गई हैं। इस पोएम को 1920 में दिसंबर के महीने में, यानी कि 1920 के दिसंबर के महीने में एक मैगजीन का नाम है जिसका नाम है हार्पर्स मैगजीन। ये न्यूयॉर्क में आने वाली मंथली मैगजीन है जिसके अंदर इस पोएम को पब्लिश कराया गया था। इसके बाद 1923 में, 1923 में Robert Frost के एक पोएट्री कलेक्शन जिसका नाम था न्यू हैम्पशायर, इसके अंदर भी इस पोएम को इंक्लूड किया गया था। अब ये न्यू हैम्पशायर नाम का पोएट्री कलेक्शन जो है, इस पोएट्री कलेक्शन के लिए 1924 में Robert Frost को पुलित्जर प्राइज भी मिला था। मैं आप लोगों को पहले ही बता चुका हूं कि Robert Frost को इनकी लाइफ में 4 बार पुलित्जर प्राइज मिला था, उसमें से एक बार तो न्यू हैम्पशायर के लिए मिला था जो 1924 में इनको मिला था, और ये पहला पुलित्जर प्राइज था जो इनको मिला था। इसके अलावा जो चीज़ें हम लोग इस पोएम के अंदर डिस्कस करने वाले हैं वो है डिस्ट्रैक्शन की चीज़ें, जो डिस्ट्रॉय करने वाली चीज़ें हैं इस संसार को, कि किस तरह से इस संसार का अंत होगा, ये सारी चीज़ें डिस्कस की हैं Robert Frost ने हमारे साथ। और इस पोएम के अंदर हमें रीड करने के लिए सिर्फ 9 लाइंस, 9 लाइन मिलेंगी। छोटी सी पोएम है लेकिन इसका मीनिंग बहुत ज़बरदस्त है, एक डेप्थ में जाकर मीनिंग निकल कर आता है। वर्ल्ड वार फर्स्ट के बाद ये पोएम Robert Frost ने लिखी है। तो आइए इस पोएम को समझते हैं इजी लैंग्वेज में। देखो ये 4 लाइनें हैं स्टार्टिंग की, मैं इनको आप लोगों को इजी लैंग्वेज में समझा दूंगा। जब वर्ल्ड वार खत्म हो गया था तो 1920 में, 1920 में Robert Frost ने इस पोएम को लिखते हुए कहा था कि some say the world will end in fire, some say in ice. कुछ लोगों का मानना है कि इस संसार का अंत जो होगा वो किससे होगा, Fire से होगा। Fire का मतलब मैं आप लोगों को बता चुका हूं, सिंबॉलिक पोएम है। Fire का मतलब है कि इंसान की बढ़ती हुई इच्छाओं की वजह से इस संसार का अंत होगा। और कुछ लोगों का मानना है कि सम से इन आइस, कुछ लोगों का मानना है कि इस संसार का अंत जो होगा वो आइस की वजह से होगा। आइस का मतलब है यहाँ पर हेट की वजह से होगा, कि इंसान इंसानों से इतनी नफरत करने लगेगा कि इंसान ही इंसान का दुश्मन बन जाएगा और वो ही उसे मारने लगेगा। अब अगली दो लाइनों में Robert Frost कहते हैं from what I have tasted of desire, कि मैंने जहां तक टेस्टेड का मतलब है एक्सपीरियंस किया है, किस चीज को, डिजायर को, कि मेरा मानना यह है I hold with those who favour fire. I hold का मतलब है कि मेरा ये मानना है या फिर मैं उन्हें फेवर करता हूं, उन्हें सपोर्ट करता हूं जो लोग ये कहते हैं कि इस संसार का अंत जो होगा वो Fire से होगा, मतलब इंसान की बढ़ती हुई इच्छाओं से इस संसार का अंत होगा। आइए इन चार लाइनों को मैं आप लोगों को और अच्छी तरह से बता देता हूं। देखो यहां पर एक इमेज आप लोगों के सामने है। हम जिस तरह से प्रकृति की द्वारा दी गई फ्री चीजें हैं, जैसे कि धरती है, पानी है, एनवायरनमेंट है, इन सब चीज़ों को हम कहीं ना कहीं इन सब चीज़ों का मिसयूज कर रहे हैं। इंसान प्रकृति को बुरी तरह से तबाह कर रहा है। दिन पे दिन लाखों पेड़ वो काटता रहता है। क्यों काटता है? क्योंकि उसे बड़ी-बड़ी सड़कें चाहिए चलने के लिए, क्योंकि उसे बड़े-बड़े घर चाहिए रहने के लिए। तो हम प्रकृति की जो फ्री की चीज़ें हैं उनको नष्ट कर रहे हैं। पानी को ले लो, है ना, पानी को ले लो, लोग पीने का पानी इस तरह से तबाह करते हैं, बर्बाद करते हैं, जिसकी वजह से एक दिन पीने की पानी की कमी हो जाएगी। पेड़ों को काट रहे हैं जिसकी वजह से इस धरती पर ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी। और क्यों? क्योंकि इंसान अपनी इच्छाओं को पूरी करना चाहता है, अपनी डिजायर्स को पूरी करना चाहता है, और डिजायर कभी भी खत्म नहीं होती इंसान की। तो इस वजह से एक दिन हम धरती को उस कदर तबाह कर देंगे कि इस संसार का, इस धरती का नष्ट हो जाएगा, ये धरती एक दिन फट जाएगी। ठीक है, तो फायर का मतलब है किस चीज से फट जाएगी? इंसान की बढ़ती हुई डिजायर से। जो हमें प्रकृति ने चीजें दी हैं हम उन सब को नष्ट कर देंगे और इस संसार का अंत हो जाएगा। बढ़ते हैं आगे। आगे वो कहते हैं but it had to perish twice. अगर इस संसार का नष्ट दो बार होना हो, ट्वाइस का मतलब है दो बार होना और पेरिस का मतलब है यहां पर नष्ट होना, डिस्ट्रॉय होना। ठीक है, नीचे आप लोगों को डिफिकल्ट वर्ड भी दिए गए हैं। यहां पर पेरिस का मतलब दिखाया गया है डिस्ट्रॉय होना, कि अगर इस संसार का अंत दो बार होना हो, है ना जी, तो आई थिंक, वो कहते हैं आई थिंक, मुझे ऐसा लगता है, I know enough of hate, कि इस संसार को नष्ट करने के लिए, डिस्ट्रॉय करने के लिए हेट भी कोई कम नहीं है। हेट से भी, नफरत से भी इस संसार को नष्ट किया जा सकता है। देखिए जिस तरह से इंसान धरती पर रहने का दिखा, दिखावा करता है कि हम सब लोग यहाँ पर मिलजुल कर रहे, रहते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। इस धरती पर रहने वाले लोग जो हैं वो अलग-अलग लैंग्वेज को बोलते हैं, अलग-अलग रिलीजन से बिलीव करते हैं। तो जो लोग उनके रिलीजन को फॉलो नहीं करता, जो लोग उनकी लैंग्वेज को फॉलो नहीं करता, तो वो एक दूसरे को मारने पे तुले रहते हैं। तो ये नफरत जो है एक दिन इतनी ज़्यादा बढ़ जाएगी, ये हेट जो है, ये आइस जो है, आइस का मतलब है हेट, ये हेट इतना बढ़ जाएगा कि ये लोग एक दूसरे को मारने लगेंगे और इस धरती को तबाह कर देंगे जिस धरती पर आज ये रह रहे हैं। इस पिक्चर में आप लोगों को पूरी तरह से दिखाया गया है। वो कहते हैं कि अगर इस संसार का अंत दो बार होना हो तो एक बार तो डिजायर से हो जाएगा, इंसान की बढ़ती हुई इच्छाओं से कि वो धरती को, प्रकृति को नष्ट कर देगा, या फिर दूसरा है कि इस संसार को नष्ट करने के लिए हेट भी कम नहीं है। To say That for destruction ice is also great, कि इन संसार को नष्ट करने के लिए जो आइस है वो भी ग्रेट है, यानी कि कम नहीं है। एंड वुड सफाइस, सफाइस का मतलब है यहाँ पर सफिशेंट होना, कि ये भी काफी है। बेशक इंसान की बढ़ती हुई इच्छाएं तो इच्छाएं तो इस प्रकृति को नष्ट कर ही रही हैं, लेकिन जो डिस्ट्रैक्शंस हैं, जो जो नाश होना है, विनाश होना है, ये आइस की वजह से भी हो सकता है। यानी कि जिस तरह से संसार में नफरत फैला रहे हैं लोग, उससे भी इसका विनाश हो सकता है। तो वर्ल्ड वार फर्स्ट को देखने के बाद ये सारी की सारी की सारी थॉट्स Robert Frost के मन में आई थी, जो उन्होंने इस पोएम के माध्यम से हम लोगों को बताया है।